शेर और मगर्मच की कहानी एक दिन की बात है जंगल का राजा शेर पानी पीने एक नदी के पास गया पानी पीकर जब वह लोटने लगा तो उसकी नजर नदी किनारे धूप सेंखते मगर्मच पर पड़ी मगरमच ने उसे देखा और धूप सेंकने में लगा रहा शेर को मगरमच के व्यवहार पर बहुत गुस्सा आया वह तुनक कर उससे बोला तुझे दिखाई नहीं देता कि तेरे सामने जंगल का राजा खड़ा है मुझे सलाम कर मगरमच ने दो टूप जवाब दिया तुझे जंगल का राजा है तो मैं इस नदी का राजा हूँ चल तु मुझे सलाम कर मगरमच की बात से आहत शेर से आप देखाना ताव और उस पर हमला कर दिया मगरमच उस समय जमीन पर था जहां उसकी ताकत कम थी वह शेर का सामना नहीं कर पाया और किसी तरह नदी के अंदर पहुँच कर अपनी जान बचाएं शेर अपने अहंकार में फूल कर वहां से चला गया मगरमच बदले की आग में जलता रहा कुछ दिन बीट गए एक दिन शेर को नदी पार कर कहीं जाना था वह नदी के पानी में उत्रा और तैर कर दूसरे किनारे जाने लगा मगरमच ने उसे देख लिया उसे उस दिन की अपनी करारी हार याद थी उसने आज शेर से बदला लेने का मन बनाया और उस पर हमला कर दिया शेर इस अप्रत्याशित हमले के लिए तयार नहीं था उस पर आज वह जमीन पर नहीं बलकी पानी में था जहां वह ताकत में मगरमच से कमजोर था मगरमच के हमले का वह जवाब नहीं दे पाया वह बुरी तरह घायल हो गया और किसी तरह जान बचा कर नदी के किनारे पहुँचा उसे समझ आ गया था कि पानी में रहकर मगरमच से बैर नहीं करना चाहिए इस कहानी से हमने सीखा कि हमें हमारी शक्ती पर अभिमान नहीं करना चाहिए कृपिया इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू